नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Capital TV Bihar और मैं आपके साथ सरोज सिंह। रुपौली बाय इलेक्शन का रिजल्ट और वहां से निकला राजनीतिक संदेश क्या कहता है कि बिहार में जो अर्ली इलेक्शन का जो सगुफा फेंका जा रहा था, क्या सही में बिहार में अर्ली इलेक्शन होगा? क्या भाजपा और जनता दल यूनाइटेड का जो रिश्ता है, चुनावी जीत की जो गारंटी लोग कहते हैं, उस रिश्ते में कोई दरार आई है रुपौली बाय इलेक्शन के रिजल्ट से? रुपौली बाय इलेक्शन में जो भाजपा का वोट जो माना जाता है, ऐसा होता नहीं है लेकिन लोग मानते हैं कि जो अपर कास्ट वोटर है, बेस्ट वोटर है, वो भाजपा का वोटर है, तो उस वोट ने क्या जनता दल यूनाइटेड के कैंडिडेट कलाधर मंडल को वोट किया या निर्दलीय उम्मीदवार शंकर सिंह को वोट किया? क्या भाजपा का पूरा वोट बैंक निर्दलीय में शिफ्ट कर गया और कलाधर मंडल देखते रह गए, नीतीश कुमार देखते रह गए और कलाधर मंडल ये बाजी हार गए अति पिछड़ा सीट पर? तो क्या यही सिलसिला अगर जारी रहेगा भाजपा जदयू रिश्तों का, तो क्या चुनाव नतीजे आएंगे? अभी तक जो दबाव बना रहे थे नीतीश कुमार की जल्दी चुनाव कराना है, माहौल हमारे पक्ष में है, जनता हमको पसंद कर रही है, तो क्या रुपौली बाय इलेक्शन के रिजल्ट के बाद नीतीश कुमार अपने इस फैसले पर रिकंसीडर करेंगे? दूसरी बात, भाजपा क्या ये रिकंसीडर करेगी कि नीतीश का साथ जीत की गारंटी है, 100% ट्रैक रिकॉर्ड जीत का जो अब तक होता आया है विधानसभा चुनाव में शानदार जीत का ट्रैक रिकॉर्ड है, क्या ये 25 के विधानसभा चुनाव में भी होगा? जिस तरह से शिफ्टिंग हुई है वोटों की, अगर अड़सठ हजार वोट शंकर सिंह को मिला है रुपौली के बाय इलेक्शन में, तो सोचना पड़ेगा नीतीश कुमार को भी और भाजपा के बड़े नेताओं को भी कि आखिर ये वोट कहां से मिला शंकर सिंह को। क्या उनके वोटों में सेंधमारी हो गई है, भाजपा के वोट में सेंधमारी हुई या भाजपा का पूरा का पूरा वोट ही चला गया है शंकर सिंह के पाले में? आखिर हुआ कैसे रुपौली में ये सब? और क्या जो पकड़ वाली बात है भाजपा की, जो पकड़ वाली बात है नीतीश कुमार की, वो सब हवा हवाई है? तो अभी तक जो अर्ली इलेक्शन का एक दबाव बन रहा था भाजपा के ऊपर, लगता है कि भाजपा को उस दबाव से थोड़ी मुक्ति मिलेगी, भाजपा थोड़ी राहत में आएगी। लेकिन इतने से बात खत्म नहीं हो रही है, एक दूसरा सवाल साथ साथ होता है, एक दूसरा सवाल साथ साथ पैदा होता है, क्या जदयू और भाजपा के जब मिलन है, जो दोस्ती है, वो क्या विधानसभा चुनाव में जीत की गारंटी भी है?
नरेंद्र मोदी का चेहरा नहीं है विधानसभा चुनाव में, चेहरा तो नीतीश कुमार का घोषित किया जा चुका है, तो क्या बिहार का जो युवा वोटर है वो नीतीश कुमार के नाम पर वोट करेगा? क्या जो जातीय समीकरण ताना बाना बनाया जाता है उस ताने बाने के अंदर ही वोटिंग होगी? अगर उसके अंदर वोटिंग होती तो कलाधर मंडल रुपौली से चुनाव जीत जाते। सवाल एक बाय इलेक्शन के रिजल्ट का नहीं है, सवाल है उस मैसेज का, सवाल है उस संदेश का जो रुपौली की जनता ने दिया है और शंकर सिंह ने जो किया है। शंकर जी के त्रिशूल पर कौन-कौन सवार हुए? अपर कास्ट वोटर तो थे ही, उस पर वैश्य भी सवार हुए और मुसलमान भी सवार हो गए। मुसलमानों का अच्छा खासा वोट मिल गया शंकर सिंह को। वैश्य वोटर जो कोर वोटर है भाजपा का, वो चला गया शंकर सिंह के पाले में, और राजपूत ब्राह्मणों का वोट तो मिला ही मिला शंकर सिंह को। इसके अलावा जो दूसरी जातियां थी, छोटी-छोटी जातियां, सहनी का वोट वो भी गया शंकर सिंह के पाले में, गंगोता का वोट वो भी कुछ परसेंटेज शंकर सिंह के पाले में चला गया। केवल एक जात बिरादरी तक ही शंकर सिंह सीमित नहीं रहे रुपौली में। यही एक चिंता का विषय पटना में बैठे बड़े नेताओं के पास है कि अब कैसे गाड़ी को आगे बढ़ाया जाए। अभी तक तो पूरा माहौल चकाचक था, सम्राट चौधरी कर रहे हैं हार की समीक्षा होगी, कितनी बार समीक्षा होगी हार की पता नहीं। 2025 के चुनाव के बाद भी शायद यही बयान सम्राट चौधरी ना बोल दें कि समीक्षा होगी हार की। खैर वो आगे की कहानी है। लेकिन अभी जो हो रहा है, रुपौली में जो हुआ और आगे जो चार बाय इलेक्शन है, जनता का मूड क्या कह रहा है? जनता नए चेहरे को खोज रही है। जो गठबंधन के उम्मीदवार हैं उनको फायदा जरूर मिलता है कहीं ना कहीं किसी लेवल पर, लेकिन जो ट्रेंड बना रुपौली में वो अगर कंटिन्यू रह गया तब फिर ये बड़े-बड़े गठबंधन नेताओं का क्या होगा, जो ये मान के चलते हैं कि हम किसी को टिकट दे देंगे वो चुनाव जीत जाएगा। महागठबंधन नहीं जीतेगा तो NDA वाला जीत जाएगा, NDA वाला नहीं जीतेगा तो महागठबंधन वाला जीत जाएगा। लेकिन जो तीसरी धारा निकल रही है, चाहे वो निर्दलीय के रूप में निकल रही हो या तीसरे मोर्चे के रूप में निकल रही हो। हाँ, एक बात और बता दें आपको, रुपौली के बाय इलेक्शन ने तीसरे मोर्चे को एक मजबूत शक्ल देने का एक रास्ता दिखाया है। वैसे नेता जो कहीं नहीं हैं अभी हाशिए पर हैं, उनको एक हौसला मिला है कि एक नया मोर्चा बनाया जाए जो दोनों गठबंधनों से इतर हो और एक नया मोर्चा, नया चेहरा हो और लोग उनको पसंद करेंगे। क्योंकि रुपौली ने दिखाया कि हम गठबंधन के साथ नहीं रहेंगे, हम महागठबंधन के साथ नहीं रहेंगे, हम NDA के साथ नहीं रहेंगे। अति पिछड़ा की सीट पर अति पिछड़ा कैंडिडेट हार जा रहा है, तो मतलब साफ है, परिवर्तन बिहार के लोग सोच रहे हैं, परिवर्तन के बारे में समझने लगे हैं। तो ये परिवर्तन कैसे आएगा? लेकिन फिलहाल जो दो मूल सवाल है, क्या जो जल्दी चुनाव कराने की बात नीतीश कुमार कर रहे थे उस जीत को वो अब छोड़ेंगे फिलहाल कुछ दिनों के लिए, और जो भाजपा जदयू का रिश्ता है इस पर क्या एक बार फिर से पुनर्विचार होने का समय आ चुका है? ये बड़ा सवाल सत्ता के गलियारे में गूंज रहा है। आप देखते रहिए Capital TV Bihar. आपका बहुत धन्यवाद, आपका बहुत शुक्रिया।